हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? होप आप लोग बहुत बढ़िया से पढ़ाई कर रहे होंगे, राइट। आज ये चौथा सीरीज है previous year question paper को एनालाइज करने का, राइट। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, ये पिछली बार 2012 में क्वेश्चन हुआ, एग्जाम हुआ था। टोटल क्वेश्चन 100 का था, 100 क्वेश्चन मार्क्स था। इस पेपर में जो कि 36 पोस्ट के लिए हुआ था, उस समय हिस्ट्री और वर्ल्ड हिस्ट्री दोनों से पूछा गया था और उस समय नंबर ऑफ क्वेश्चन कम था। लेकिन इस बार जैसे कि आप लोग नोटिफिकेशन में ऑलरेडी देख रहे होंगे कि सिलेबस में क्लियरली दे दिया है freedom movement, राइट। तो इस बार आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि नंबर ऑफ क्वेश्चन 15 तक होगा। यदि 100 क्वेश्चन पूछ रहे हैं तब, यदि 100 से ज़्यादा 120 पूछ रहा है तो नंबर ऑफ क्वेश्चन इंक्रीज हो सकते हैं। दिस इज माई एक्सपेक्टेशन, क्योंकि वहाँ क्लियरली मेंशन कर दिया freedom movement. तो आप मॉडर्न हिस्ट्री आपको पढ़ना चाहिए, राइट। और जैसे कि पता है ये सेक्शन जो होता है बिल्कुल मार्क्स फेचिंग होता है, स्कोरिंग होता है, क्योंकि आप बहुत इजीली कवर कर सकते हैं, राइट। और सिलेबस उसका शॉर्ट है। आप वीडियो को अंत तक देखिए, क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपको स्ट्रेटजी साथ ही साथ बुक लिस्ट बताऊंगा। यदि आप नहीं देखेंगे तो हो सके आप बहुत कुछ मिस कर जाएं, राइट। ये चौथा पार्ट है। इससे पहले पहला पार्ट में पॉलिटी, दूसरे पार्ट में करंट अफेयर्स और तीसरे में इंग्लिश, जो कि इसी क्वेश्चन पेपर का, राइट, मैंने शेयर कर दिया है, अपलोड कर दिया। जाके आप वहाँ देखिए, मैं एंड स्क्रीन तथा आई बटन दोनों में डाल दूंगा, राइट। वहाँ आप जाके देख सकते हैं। वहाँ एक प्लेलिस्ट है, नेम है deputy director in ESIC, right. वहाँ आप जाके देखिए। If you are first time visitor, आप सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर लीजिए, कमेंट कर लीजिए, because this channel makes your exam easier. और हाँ, this is very much important, right. यदि आप चाहते हैं और आप, आप, आप प्रॉपर गाइडेंस चाहते हैं, क्योंकि इस टेलीग्राम ग्रुप में जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, वहां आपको proper guidance, previous year question paper, cut off marks, study material सब कुछ फ्री है, राइट। आप बिल्कुल सेल्फ स्टडी से निकाल सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप अपने कॉम्पिटिटर को वहां मिल सकते हैं। तो ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम ग्रुप, जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 7 है। तो चलिए आप क्वेश्चन को देख लेते हैं और देखते हैं। इस वीड-, इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है जो आपको सिर्फ क्वेश्चन नहीं देखना है, बिटवीन द लाइंस देखना है कि क्वेश्चन कहाँ से पूछ रहा है, किस तरह का पूछ रहा है, लेवल क्या है, सोर्स का क्या है। मैं सबको, सब कुछ आपको ए टू जेड बताऊंगा। तो जो पहला क्वेश्चन मुझे मिला है उसमें कह रहा है, कह रहा है जो Haileybury school is associated with, right. उस समय गाइज इंडियन, uh, सिविल सर्विसेज के लिए वहाँ लंदन से, uh, लंदन के आसपास ये स्कूल खोला गया था। उस समय जो जितने भी, अ, ब्रिटिश और ब्रिटेन के लोग जो सिविल सर्वेंट बन के यहाँ आते थे, उस स्कूल में उसको ट्रेनिंग दी जाती थी, राइट, जो कि इंडिया में आके civil servant, civil, civil service join करते थे। तो इसका आंसर ये होगा।
दूसरा क्वेश्चन है जो ये first president of India was elected by, although आप ये कह सकते हैं पॉलिटी का क्वेश्चन है, लेकिन मैंने उसको हिस्ट्री में लिया है, राइट। आ, तो आ, ये होगा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। आप, आप, आप यदि इस आंसर से असहमत है तो जरूर कमेंट में आंसर लिखिएगा, साथ ही साथ एक्सप्लेन, एक्सप्लेनेशन भी दीजिएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस जो कह रहे हैं आफ्टर इंडिपेंडेंस जो first non Congress government in India, सबको पता है केरला, क्योंकि वही सबसे पहले बना हुआ था। तो देखिए क्वेश्चन का लेवल क्या है, इजी टू मॉडरेट है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा आप लोगों के लिए डिफिकल्ट हो सकता है, राइट। बाद बाकी जो फर्स्ट प्रेसिडेंट है ये ट्रिकी है, ये बहुत ही ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन है। आ, इस पे आप सहमत हैं तो आप, और असहमत है तो दोनों लिखिएगा। ये कॉन्स्टिट्यूएंट, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होगा। ये क्वेश्चन बहुत ही इजी है गाइस, ये ऑलमोस्ट हर एग्जाम में पूछा जाता है। अब इस क्वेश्चन को गाइस आप देख लीजिए, कह रहा है जो बॉम्बे प्लान जो 1944 में किया गया था ये क्या है, इसके बारे में आपको सही और गलत करना है। आंसर बताने से पहले मैं आपको एक चीज दिखाऊंगा। ये है आपका, अ, क्लास ट्वेल्थ का एनसीईआरटी पॉलिटिक्स, राइट। ऑल्दो ये हिस्ट्री का सेक्शन मैं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मुझे पॉलिटिक्स में ये मिला, आ, जो, अ, सॉरी पॉलिटी में मिला, जो क्लास ट्वेल्थ का एनसीईआरटी है, जिसका नाम है politics of planned development, right. ये आज़ादी के बाद की बात है और आज़ादी के समय की बात है। तो पॉलिटिक्स ऑफ प्लान्ड डेवलपमेंट ये, ऑल्दो इसमें हिस्ट्री आप पढ़ेंगे तो इसका जो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव है इस चैप्टर का, आप देखिए इस क्वेश्चन को देखिए, which of the these statements about Bombay plan is incorrect. Same चीज उठा के यहाँ इन्होंने डाल दिया है, राइट। सेम क्वेश्चन है guys. The Bombay plan was blueprint for Indian economy, supported state ownership of industry, was made by leading industrialist, supported a strongly idea of planning, right. तो कहने का मतलब आप, आप देख लीजिए जो एनसीईआरटी का इंपॉर्टेंस, ये बिल्कुल जो चीज है इसको सिर्फ उठा के वहां डाल दिया गया है। तो that is why all the always ऐसे कि आप शॉर्टकट में मत जाइए। किसी कोई कोचिंग आपको 10 नोट्स और ऑब्जेक्टिव दे दिया और बोला जो पढ़ लो बेटा हो जाएगा, कुछ नहीं होने वाला है गाइस, अनलेस एंड अनटिल जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो, जब तक आप हिस्ट्री में टाइमलाइन ना जाने, जब तक हिस्ट्री में एक यू नो क्रम से चीज को ना जाने, बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। ऑल्दो ये, ये पार्ट इजी होता है लेकिन at the same time tricky होता है। और मैं आपसे कहता हूं जो इसका आप आंसर कमेंट में लिखिए क्या होगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस कि पंचशील के बारे में, ऑल्दो ये वर्ल्ड हिस्ट्री ही कह लें या फिर इंडियन हिस्ट्री है, लेकिन वर्ल्ड हिस्ट्री से रिलेटेड है, तो अभी इस बार मुझे नहीं लग रहा है जो यहाँ आएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन फिर ये सोवियत यूनियन के बारे में है, जो, आ, ये भी वर्ल्ड हिस्ट्री से ही है, राइट। इसलिए वर्ल्ड हिस्ट्री को हम लोग इस बार डिस्कस नहीं कर रहे हैं क्योंकि क्लियरली आपके, एग्जाम आपके सिलेबस में freedom movement लिखा गया है, राइट, freedom movement. तो कहने का मतलब है जो आप अठारह सौ सत्तावन, एटीन फिफ्टी सेवन से उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच आप पढ़िए। साथ ही साथ इसमें freedom movement and Indian union दिया हुआ है गाइज। अब ये इंडियन यूनियन क्या है सिलेबस में मैं बाद में बताऊंगा, इस पार्ट में मैं सिर्फ freedom movement की बात कर रहा हूँ। तो ये आपको पढ़ना चाहिए। क्वेश्चन को हम लोगों ने देखा है, ये वर्ल्ड हिस्ट्री का यदि क्वेश्चन छोड़ दे तो इजी टू मॉडरेट है, मार्क्स फेचिंग है, लेकिन ट्रिकी ही है, ट्रिकी है, राइट। तो अब आपको करना क्या चाहिए, आपको करना क्या चाहिए अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। कंक्लूजन ये है गाइस कि सबसे पहले तो आपको यहाँ freedom movement जो मैंने अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस तक बताया, आपको ये पढ़ लेना चाहिए। एक सौ नब्बे साल का हिस्ट्री है, राइट। बुक लिस्ट बहुत ही शॉर्ट रखिए, बहुत मतलब नगण्य के बराबर, नहीं के बराबर, और जो मैं कह रहा हूँ आप उसको पढ़ जाइए। आपका कोई भी ऑब्जेक्टिव नाइन्टी परसेंट आप हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री से सॉल्व कर पाएंगे। N C E R T, N C, N C E R T class eight and class twelfth का, और प्लस आप स्पेक्ट्रम को, क्योंकि डायरेक्ट आप स्पेक्ट्रम पढ़ेंगे तो of course you can, but ये थोड़ा सा नोट फॉर्म्स में है। मैं हर चीज़ को फोकस करता हूँ जो आप बैकग्राउंड का स्टोरी जानिए, राइट। तो ये जो स्पेक्ट्रम अपने आप में एक नोट्स ही मैं मानता हूँ उसको, राइट। तो इसलिए आप क्लास एट्थ और क्लास ट्वेल्थ का जो मॉडर्न हिस्ट्री वाला पार्ट है उसको आप पढ़ जाइए, और जितने भी प्रैक्टिस सेट है उस पर मतलब क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए, आपका ये बिल्कुल आसानी से कवर हो जाएगा और आप अच्छे मार्क्स आएंगे, क्योंकि हर एग्जाम में freedom movement से अच्छा खासा क्वेश्चन आता है गाइस। तो आप जरूर उसको पढ़िए, आपका ये पोर्शन बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। इजी है, छोटा सिलेबस है, बहुत कम टाइम लगेगा। फिर हम लोग कल कोई नेक्स्ट एनालिसिस question paper, कोई नेक्स्ट पार्ट को करेंगे, आप जरूर, अ, स्टे ट्यून रहिए। दूसरी बात, आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए, राइट, ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फिर हम लोग कल मिलते हैं, तब तक आप अपने तैयारी को बिल्कुल जोर शोर से करते रहिए। Thank you, thanks for watching, bye bye, take care.